आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
एक निकाय पर कार्यरत कुल बाह्य बल आघूर्ण के बारे में बात किया जा रहा है बेटा, बाह्य बल आघूर्ण है ना, ये क्या है, ये हमें शून्य दिया गया है, तो उसकी कौन सी भौतिक राशि जो है वो संरक्षित रहेगी, ये हमसे पूछा गया है। विकल्प आपके सामने ये दिया गया है अ, ब, स और एक ये दिया गया है बेटा द, है ना। अगर मैं इसके उदाहरण के बारे में बात करता हूं तो उदाहरण जो हो जाएगा ना एक इसका, वो कौन सा हो जाएगा, सौर मंडल में जो हमारे पृथ्वी के चारों ओर या सूर्य के चारों ओर घूमने वाले ग्रह, पृथ्वी या सूर्य के चारों ओर, चारों ओर घूमने वाले, घूमने वाले उपग्रह और ग्रह, उपग्रह व ग्रह, ठीक है ना। इनमें क्या होता है बेटा, बाह्य बलाघूर्ण क्या होता है, शून्य होता है। बाह्य बलाघूर्ण क्या होता है, टाउ वेक्टर, वो होता है शून्य। अब हमें बात पता है कि जो टाउ वेक्टर होता है वो क्या होता है, वो होता है हमारे पास में डी एल वेक्टर बटे डी टी। अब हमें बात पता है जब यही हमारा शून्य है, इसका मतलब ये जो एल जो एक ये भौतिक राशि है एल वेक्टर, ये कैसी हो जाएगी, नियत हो जाएगी, है ना। और भाई किसी भी नियत राशि का ही तो हम लोग जब अवकलन करते हैं तो क्या आता है, शून्य आता है। तो यहाँ पर ये जो एल वेक्टर होता है, ये एल वेक्टर ही क्या होता है हमारे पास में, ये होता है कोणीय संवेग। क्या होता है, कोणीय संवेग होता है। तो यहाँ पर यांत्रिक ऊर्जा है ना, ये संरक्षित नहीं रहेगी, तो ये तो गलत हो गया। रेखीय संवेग भी संरक्षित नहीं रहेगा, कोणीय संवेग संरक्षित रहेगा, स हमारा सही है। और उसके बाद में द, द गलत हो गया, स सही है।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।